नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास realme GT 5G है, gt2 है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप ये जो थ्री फिंगर से screenshot लेते हैं तो ये कैसे ले सकते हैं और फुल सेटिंग आपको बताने वाली हूँ screenshot की। तो यहाँ पे एक तो तरीका होता है कि थ्री फिंगर आपका एक्टिव होता है तो जिससे आप ले सकते हैं थ्री फिंगर वाला, और ऐसे टच करके रखेंगे स्क्रीन पे तो ऐसे करके एक आप एरिया सेलेक्ट कर सकते हैं screenshot का, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे आपका मार्कअप आ जाता है जिसको आप मार्क कर सकते हैं, कलर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे पिक्सलेट आ जाता है तो ऐसे करके आप ब्लर कर सकते हैं किसी चीज़ को, और ऐसी काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें आ जाती हैं। तो इसको भी मैं कट कर दूँगी, ठीक है। और यहाँ पे ट्रांसलेट और क्रॉप शेप, ये ऐसे ऐसे ऑप्शन आ जाते हैं। तो इसी टाइप का screenshot आ जाएगा आपका। ये सारी चीज़ें आप डन करके चेक मार्क पे क्लिक कर देंगे तो इस टाइप का एक screenshot आ गया। अब लॉन्ग screenshot लेना है तो लॉन्ग screenshot के लिए जैसे क्रोम वाली जो स्क्रीन होती है वो तो स्क्रॉल होती है, तो इसमें हम लॉन्ग screenshot ले सकते हैं, ठीक है। तो पहले मैं कोई ऐसी स्क्रीन खोल लूँगी, जैसे मान लो इसका screenshot लेना है मेरे को, क्योंकि ये स्क्रॉल हो रहा है, अभी फ़ोन मेरा कनेक्टेड नहीं है इंटरनेट से, इस वजह से। तो अब मैं इस पर ऐसे क्लिक करूँगी, स्क्रॉल पे क्लिक कर दूँगी और ये मेरी स्क्रीन स्क्रॉल होगी और मैं डन पे क्लिक कर दूँगी। तो इतना screenshot मेरा आ चुका है, ठीक है। और अब मैं आपको फ़ोटोज़ पे जाके दिखाऊं गैलरी में, तो देख सकते हैं ये आपका लॉन्ग screenshot है, ये जो हमने शेप वाला लिया था वो वाला screenshot है, ये थ्री फिंगर वाला, और बटन वाला आप यहाँ से पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन से screenshot ले सकते हैं, और सॉरी डाउन बटन से ये screenshot आ गया है, ठीक है। अब अगर इतनी सेटिंग करने के बाद भी अगर आपका screenshot नहीं आ रहा है तो हो सकता है आपकी सेटिंग बंद हो या फिर कोई प्रॉब्लम हो, तो इसको फिक्स करने के लिए आप जाएंगे यहाँ पे सिस्टम सेटिंग पे और यहाँ पे screenshot का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे ये जो स्वाइप वाला है, three finger touch and hold, power button, ये तीनों ऑप्शन आपके ऑन रहने चाहिए, तभी आपका screenshot आ जाता है। और screenshot साउंड यहाँ से बंद कर सकते हैं। और screenshot एडिट करने के बाद अगर आपका ओरिजिनल फ़ोटो डिलीट हो जाना चाहिए तो ये आप ऑन कर सकते हैं। और इसका लेफ़्ट या राइट प्रीव्यू कहाँ पे आना चाहिए screenshot का, वो आप सेट कर सकते हैं, ठीक है।
ये आपका ज़रूर होना होना चाहिए, तभी आपका screenshot आता है। और तीसरा ऑप्शन जो मैं आपको लास्ट ऑप्शन बता रही हूँ, अगर आपका ये सारा सेटिंग ऑन करने के बाद भी काम नहीं कर रहा है screenshot, तो इसके लिए आप यहाँ पे बैकअप एंड रीसेट पे जाएंगे और यहाँ पे रीसेट फ़ोन पे जाके रीसेट ऑल सेटिंग्स, ये ऑल सेटिंग्स आप रीसेट कर देंगे तो जो भी प्रॉब्लम है फ़ोन की वो फिक्स हो जाती है। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।